दोस्तों, अगर आपने phonepe के माध्यम से इंडेक्स फंड या Mutual fund में इन्वेस्टमेंट कर रखा है, मंथली SIP ले रखी है और आप आपके SIP के Amount को बदलना चाहते हैं, Amount कम करना चाहते हैं या Amount को बढ़ाना चाहते हैं, तो आप आसानी से कर सकते हैं। आज की वीडियो में कंप्लीट आपको जानकारी देंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं हूं विकास मिश्रा और आप देख रहे हैं Grow Business Finance Hub. तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही हेल्पफुल कॉन्टेंट आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। मोबाइल की स्क्रीन से आपको बिल्कुल लाइव करके बताएंगे, जिससे आपको बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो। तो दोस्तों चलिए जल्दी से आप बताते हैं आपको। मोबाइल की स्क्रीन ऑन करके दोस्तों साइड में आपको मोबाइल की स्क्रीन शो हो रही होगी। तो दोस्तों जल्दी से चलते हैं हम phonepe एप्लीकेशन पे। दोस्तों जैसे ही आप phonepe एप्लीकेशन ऑन करेंगे तो नीचे की तरफ आपको कुछ ऑप्शन मिलेंगे। उसमें दोस्तों इंश्योरेंस के जस्ट पास्ट में होता है वेल्थ करके ऑप्शन। जैसे ही हम उस पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों ऊपर ही ऊपर आपको दिखेगा पोर्टफोलियो। उसमें आपने जितने भी इन्वेस्टमेंट कर रखे हैं phonepe पे, वो आपको कंप्लीट जानकारी वहाँ पे दिखा देगा पोर्टफोलियो के अंदर। तो दोस्तों हम पोर्टफोलियो पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं, एक मिलता है माई SIP और एक मिलता है माई ऑर्डर्स। ठीक है, तो दोस्तों सीधा हम चलेंगे माई SIP, क्योंकि हमको चेंजेस करने हैं। माई SIP पे जैसे ही आप क्लिक करोगे तो दोस्तों आपके पास एक लिस्ट आएगी। वो लिस्ट वो होगी जिसमें आपने SIP जो जो आपने ले रखी है वो कंप्लीट उसमें जानकारी होगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए HDFC index fund मुझे शो हो रहा है क्योंकि मैंने HDFC में SIP ले रखी है। तो सिंपल सा दोस्तों मैं HDFC index fund पे क्लिक करूंगा। दोस्तों जैसे ही आप इस पे क्लिक करोगे तो साइड में आपको एक ऑप्शन मिलेगा मॉडिफाई का। ठीक है, तो मॉडिफाई पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा दोस्तों तो देख लीजिए ऊपर की तरफ मैंने सौ रुपये का दोस्तों इसमें SIP कर रखी है। अब मुझे चेंज करके इसको दो सौ रुपये करना है। तो कैसे करना है दोस्तों, सिंपली दो सौ रुपये दोस्तों लिख देना आपको। जैसे आप दो सौ रुपये लिखोगे दोस्तों नीचे नीचे ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू का। दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है, यहाँ से कंफर्म करना है। जैसे आप कंफर्म करोगे दोस्तों तो ये आपसे पूछेगा बैंक कि अगर आपको इसी बैंक से करना है तो इस इसी बैंक से कर लीजिए, अगर आपको बैंक चेंज करना है तो आप बैंक चेंज कर सकते हैं। मैं बता देता हूँ आपको कैसे होता है। जैसे आप चेंज पे क्लिक करोगे आपकी जितने भी बैंक है सबकी लिस्ट आ जाएगी। मैं केनरा बैंक से करना चाहूँगा, केनरा बैंक पे क्लिक करके मैं अप्लाई करूँगा। जैसे ही मैं अप्लाई करूँगा देख लीजिए दोस्तों मेरे से मेरी पिन मांगी जाएगी, मैं मेरी पिन डाल दूंगा। ये दोस्तों मैंने थोड़ा हिडन कर लिया है, ये कुछ प्रोसेसिंग लेगा दोस्तों। एंड देख लीजिए प्रोसेसिंग के बाद ही बिल्कुल सक्सेस कर देगा। थोड़ा वेट करते हैं दोस्तों यहाँ पे। ये देख लीजिए दोस्तों ऑटो पे अपडेट सक्सेसफुली। दोस्तों मैंने SIP थी ऑटो पे की थी, इस वजह से दोस्तों बैंक से परमिशन लेनी पड़ी। ठीक है, तो दोस्तों देख लीजिए Amount चेंज हो चुका है, यहाँ पे दो सौ रुपये आ चुका है, पहले था सौ रुपये का। ठीक है, तो दोस्तों देख लीजिए फाइनली मैंने आपके सामने करके बता दिया कि हमारी जो SIP का Amount होता है उसमें कैसे आप मॉडिफाई कर सकते हैं, Amount को आप कम भी कर सकते हो और बढ़ा भी सकते हो। तो दोस्तों मेरा सौ रुपये का Amount था, मैंने इसको दो सौ रुपये करके आपको दिखाया है। दोस्तों ये एक दिन का प्रोसेसिंग का टाइम लेगा, then कर मुझे यहाँ पे दोस्तों देख लीजिए लिखा हुआ है SIP update in process.
ठीक है। तो दोस्तों ये कल बिल्कुल प्रोसेसिंग इसकी खत्म हो जाएगी, ये बिल्कुल अपडेट हो जाएगा कल की डेट में, ठीक है। वैसे दोस्तों 24 आवर्स लगते हैं, लेकिन ये कल की डेट में इजी वे में हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो दोस्तों जैसी मैंने आपको अमाउंट का बताया वैसे ही दोस्तों आप इंस्टॉलमेंट की जो हमारी डेट है उसको भी आगे पीछे कर सकते हो, बिल्कुल सेम प्रोसेस रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय श्री श्याम दोस्तों।